जैन साथियों के इस वा कम आजमकट जीने की लेवगाउं बाजार में महुत हुद है जैसा आप चाहते हैं कि 14 अपरेल को दक्तर भी प्राव अंबेटकर संविधार रिष्टेता की जैन्ती बहुत ही हर्ष और विदास के साथ मनाई जाती है और जैसा देवगाउं माजार के अंदर अग्राव में देखेंगे तो इसका आयोजन करते हैं तो वकिल साथ आज यह जैन्ती मनाई जा रही है कि इसका उप्याश क्या है हमारा उप्याश है कि बाबा साथ में अमेरिकर पुरे भारत में एक संदार लिखने काम दिया है और हम इस समास से आते हैं हमारे बाबा साथ समास से थे आज हम दो 14 अपरेल एक जवाहार के रूप में मना रहा है सांतिपूर दर्श मना रहा है सांतिपूर दर्श मना रहा है और हमारे लगवाद 10 से 12 जार संक्या इस प्योगा में है और प्रसासन से सहयोग से हमारे अच्छे निशनी के सहयोग से कारकरम हम रहा है यह हर सार मना ही जाती है कि अधिकारी या करम चारी अगर समद रहां लेता है लेकिन बार बार चूँ ऐसा होता है कि समिदान को बदलने की बात की जाती है सब्ढ़ान की बदलने की बात आते पर हैं, बाबा साथ पहले ही कहते, सब्दाहन की ओना अच्छा हो, लागु होने पर नी पर करता, लागु करने ओने मारे पर नी पर करता है कि और बढ़ने की बात टे हैं तरिज से प्रेम नहीं करते हैं पिछली सरकार और पिछले जो मनुवादी के टो पालता आप भारत में भारत को मनुवाद हो सतमकर कर सब्सक्राइब करते हैं लेकिन के अंदर कमिया है तो बहुत बड़ा गोटाला दिखा तो यह सरकार तो बरस्ताचार मुख का नारा जो देती थी योगी सरकार तो उसके आप क्या कहेंगे योगी और मोधी सरकार आपको कैसा रहना है और समाज में आपको क्या क्या अस्थान मिलेगा में तो कुछ कहने की जरूरत नहीं है मेडिया सब कुछ जानती है यह सरकार क्या कर रही है यह सरकार जो समिधान बने की बात करती है कि अपने आपको जो है भारत माता की जए बोलते हैं यह हम लोगों को एक कहीं सोचते हैं कि वो लोग गुलाम रहे हैं गुलाम बनाने की साजिस कर रहे हैं रासन देने की बाकावा करना है रासन से कोई मस्दम नहीं है रोजगारी है जैसे जो सांसेद लल्लू सिंग उनका एक वीडियो आज वाइरल हो रहा है कि उन्होंने कहा कि अगर चार सो पार अगर हम आते हैं तब हम संविधान में संसोधन भी कर सकते हैं और हम संविधान को बदलेंगे भी उस पे आप जा कहें देखिए मैं उनको कहना चाहता हूँ कि संविधान लेकिने कि उनके बाब में ताकत नहीं थी और उनके बाब में भी ताकत नहीं है जो हमारी संविधान को बदल सकते हैं जी दिन संविधान बदल जाएगा हमारा समाज पूरे भारत को जाम करने के मां दावा रखता हूं हमारा दली समाज और भारत संदान में क्या बात कर रहा है वह भारत को बदलने की बात करें संदान में उनके बाफ लिखने की ताकत नहीं थी ना उनके बाफ में ताकत को सब्दान बतल सकते हैं नहीं दन्यवाद हमारे साथ में वकिल साथ और और वकील साथ आपके क्या राएं सबसे पहले हम कहाना चाहेंगे कि यहां जो भीड दिखाई दे रही है वास्तों में मुलनिवाशियों की भीड है और क्योई बनावटी भीड नहीं रही है देवगां बाजार में जो यह रेला उमड़ा हुआ है यह वास्तों में अगर भविश में किसी तरह की संविधान से छेड़ चाड़ की गई तो आप देख रहे हैं कि जो इसके जवाब देने के लिए हम लोग तयार है और आज जो हम बतादना चाहते हैं कि हम वास्तों में ब और उनको जो है एक सीमित मात्रा में आप नहीं कर सकते और पूरे देश के लिए उन्होंने पूरा संविधान का निर्मार किया है अच्छे है वकिल साब एक बात बताईए कि जैसे संविधान ने हर किसी को अधिकार दिया बात जब संविधान की आती है तो जो लोग संविधान जलाते हैं जो सबका साथ सबका विश्वास सबकी विकास की बात करते हैं उन्हीं की सरकार में संविधान की कितकापियां जलाई जाती है उन्हीं की सरकार में संविधान रिच कर रहें नहीं है यह हो चुका है वकिल साप डिली में बाकाइदा मीडिया के सामने रोड पर संभीधान की किताबें जलाई गई है तो क्या यह दूस दूरो नहीं है इससे बड़ा कोई सिर्फ है ही नहीं कि भारत की शंभीधान को जलाया जाए यह देश का एक बहुत बड़ा जो है परमाली दस्तावेश है इसके लिए तो हम लुग वर्दास नहीं करेंगे और जो भी सरकारें अगर इस तरह का जो अगर कार करेंगे इसके हम खिलाफ हैं और हम अपनी आवाज को उठाएंगे जो आयो मर्मारी नहीं करने के लिए सबसे बड़ी बात है कि यह हमारे विचारों की लड़ाई है समानता सम्मान की लड़ाई है तो जो जो भी इस पर सरागर उतरता है तो जाइब सी बात है कि हम उनको विल्कुल देखने का काम करेंगे अगर यहां पर हमारे प्रतिती हैं अभी आई है जो डाक्टर जिदू चोधरी जी आई है जो केडर से भी रह चुकी है और काफी जो उन्होंने मेनद भी क्या है समाज को जगाने के लिए अस्वर समाज में लोग प्री है तो हम चाहते हैं कि अगर चाहे जो भी अगर इसम बाबा शहाब के जो विचार है उनको जो है उपर ले जाने के लिए काम किया है और इसी के साथ जो हम आप सभी लोगों को बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं यह धन्यवाद आपका समझ देने के लिए तो जैसा आप संगठन के अध्यक्षे आप क्या कहेंगे आप बताएं आप जैसे ही आज रेली लिख ली है और इसमें तो सभी लोग हर वर्ट हर उमर के लोग है लेकिन जब समिधान बचाने की बात आती है जो लोग समिधान का अपमान करते हैं जो कसमें तो समिधान की खाते हैं लेकिन फिर रोड पर यह कहते हैं कि हम समिधान को जलाएंगे और जलाते हुए दिखे भी नेकिन उनके उपर मौजूदा सरकार ने कोई एक्षिन नहीं लिया उसके आप क्या कहें हाज्यक जाएंगे चले जाएंगे चले गएथे यह बाते पुरा ने कएके संबिदान कोई वगया कटाएंगे कि यह सरकार मेरे हाथ में नहीं सरकार जिस दिन मेरे हाथ में हो जाएगी उस दिन हम संभिधान को बचाना ही नहीं है संभिधान को ढालने के लिए सब्सक्राइब कर चाहे संभिधान की नुक्सान पहुंचाने के अगर आता तो बर्तमाद सरकार को पराता है तरकार तो यह भी सुनने में आ रहा है कई संसद इनके और कई विधायक इनके यह कहते हैं कि 2014 में अगर फिर से अगर हमारी हैट्रिक हुई हम संभीदान को बदली कर देंगे बदले कि जब भारत नहीं पुरा भीष्व बोलने लगेगा कि संभीदान भारत का कोई बचाने का तागत नहीं है इसमें चलाने काम करें अब आप से एक बात कहता हूं एक सेकंड जैसे डॉक्टर काशी राम जो थे मानेवर काशी राम स्वरगिया उनको पाज आए तो बेहतर होगा क्योंकि अब वह इस दुनिया में नहीं है उन्होंने डॉक्टर बाबा साहब अमबेटकर का सपना लेके चले थे वहर वर्क के लिए लड़ते आए लेकिन जब से मायावती जी आई इतना सब कुछ अत्याचार हुआ है ना पिछोड़ों पे तो मायावती आज जो कुछ भी है वो दफ्टर बाबा साहब अमबेटकर और काशी नाम से है तो मायावती जी क्यों नहीं बोलती सार हम राज नहीं जाना चा लिए वाज आपका लेता भी आपने देखा हमारे जान के लोकों की लाएपी और इसको आप देख सकते हैं कि हजारों की संक्या में लोग या महुजूद है अज़र आशीन अली के साथ मैं जाबी शेख परहारी मॉंबई